हेलो एंड welcome. आज के वीडियो में हम inflorescence की बात करेंगे। तो inflorescence क्या होता है? स्टेम पर या branches पर फ्लावर्स का अरेंजमेंट कहलाता है inflorescence. तो कोई भी ब्रांच या स्टेम ग्रो हो रहा है तो वो लीव्स की जगह अगर फ्लावर प्रोड्यूस करने लगे और वो फ्लावर्स बहुत सारे हों और किसी अरेंजमेंट में लगे हों तो हम उसको बोलते हैं inflorescence. तो ये तो बात हुई फ्लावर्स के अरेंजमेंट की, लेकिन उससे पहले ये भी समझना जरूरी है कि किसी ब्रांच पर फ्लावर्स आने क्यों लगते हैं, लीव्स branches के निकलते निकलते एकदम से फ्लावर्स कैसे निकलने लगते हैं। तो चलो पहले इस बात को समझते हैं कि branches पे फ्लावर्स कैसे लगते हैं। तो ये एक मेन स्टेम है, इस पर लीव्स लगी हुई हैं और जहाँ लीव्स होती हैं वहाँ पर हमें पता है कि नोड्स होती है, हर नोड से ही लीफ निकलती हैं। अब दो नोड्स के बीच की डिस्टेंस को हम बोलते हैं इंटरनोड्स, और जहाँ से लीफ निकलती है वहाँ पर होती है एक्सिलरी बड। तो इसी एक्सिलरी बड से न्यू branches निकलती हैं कुछ इस तरह से, और इन branches में भी नोड्स और इंटरनोड्स होती हैं। अब हम कहते हैं कि flower क्या होता है, मॉडिफाइड शूट। तो flower की डेफिनेशन में हम पढ़ते हैं कि flower एक मॉडिफाइड शूट है या एक कंडेंस्ड शूट है। तो अब ये मॉडिफाइड और कंडेंस से क्या मतलब है? मॉडिफाइड मतलब कुछ मॉडिफाई हो रहा है। तो जब शूट का एपिकल मेरिस्टेम मॉडिफाई होके फ्लोरल मेरिस्टेम बनाने लगता है तो हमें ब्रांच पर flower मिलता है। अब इस बात को कैसे होता है ये समझ लेते हैं। तो हमने बात की कि नोड्स और इंटरनोड्स होती हैं। तो जब ब्रांच को flower प्रोड्यूस करना होता है तो वो इन नोड्स के बीच की दूरी को कम करने लगती हैं। तो मान लो ये एक नोड से एक ब्रांच निकली और इस पे अब flower प्रोड्यूस होना है, तो इसमें क्या होगा, नॉर्मल स्टेम पर या ब्रांच पर नोड्स या इंटरनोड्स होती हैं, तो फिर मॉडिफिकेशन होके ये नोड्स और इंटरनोड्स पास आने लगती हैं या फिर कंडेंस होने लगती हैं। तो नोड्स पास आएंगी तो इंटरनोड्स के बीच का डिस्टेंस कम होने लगेगा और ये कंडेंस होके फिर इस तरह से कुछ बन जाएंगी।
तो ये कंडेंस जो होती हैं वो पार्ट बनाता है थैलेमस, और जहाँ से कंडेंस होना शुरू होती है उसके नीचे वाले पार्ट को बोलते हैं हम pedicel, क्योंकि वो कंडेंस नहीं हुआ होता है। तो नीचे वाला पार्ट जहाँ कंडेंसेशन नहीं हुआ है वो होगा pedicel, और जहाँ से नोड्स कंडेंस होना शुरू हो गई हैं वो पार्ट कहलाता है थैलेमस। तो फिर इसी थैलेमस से फ्लावर के अदर पार्ट्स भी ग्रो करेंगे, जैसे कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम, गाइनीशियम, वो सब। और इन कंडेंस नोड्स से जस्ट पहले जो नोड्स नॉर्मल होती है वो बनाती है pedicel, और उसके बाद जो कंडेंस होनी शुरू हो जाती है वहां से थैलेमस बनता है। तो कंडेंस होने से जस्ट पहले की नोड बनाती है pedicel, और जहाँ फ्लावर्स बहुत सारे होते हैं उसको हम फिर peduncle बोलने लगते हैं। तो pedicel और peduncle को भी हम डिटेल में समझेंगे। तो फ्लावर कैसे आता है किसी भी ब्रांच पर? जब शूट एपिकल मेरिस्टेम मॉडिफाई होके फ्लावर मेरिस्टेम में या फिर फ्लोरल मेरिस्टेम में चेंज हो जाता है, तब हमें किसी भी ब्रांच पर या मेन स्टेम पे फ्लावर मिलता है। अब मॉडिफिकेशन का क्या मतलब है? नोड्स कंडेंस होने लगती हैं, इंटर नोड्स के बीच का डिस्टेंस कम होने लगता है, और वो नोड्स फिर बनाती हैं थैलेमस, और उससे जस्ट पहले की जो नोड होती है जो इलोंगेटेड होती है, नॉर्मल होती है, वो बनाती है pedicel. तो ऐसे हमें किसी भी स्टेम पे या ब्रांच पर फ्लावर मिलता है। अब इन्हीं फ्लावर्स के निकलने का अरेंजमेंट inflorescence होता है। तो अभी हमने बात की pedicel और peduncle की, तो उसको अब समझ लेते हैं। तो सॉलिटरी फ्लावर्स में, अब सॉलिटरी का क्या मतलब है? जो फ्लावर अकेला होता है या एक फ्लावर खाली, उसको हम बोलते हैं सॉलिटरी फ्लावर। अब सॉलिटरी फ्लावर भी दो तरह से ग्रो करते हैं, एक तो होते हैं solitary terminal flower और दूसरे होते हैं solitary axillary flower. तो जो फ्लावर सॉलिटरी होते हैं वो जिस भी स्टॉक से फ्लावर लगा होता है उसको हम बोलते हैं pedicel. और जब फ्लावर्स ग्रुप में होते हैं कुछ इस तरह से, तो जो ग्रुप वाला फ्लावर्स जो जुड़े होते हैं नीचे से उसको हम बोलते हैं peduncle.
तो ग्रुप ऑफ फ्लावर्स या inflorescence में भी जो सिंगल फ्लावर का स्टॉक होगा उसको हम pedicel बोलेंगे। तो जैसे आप यहाँ देखो एक एक फ्लावर का स्टॉक है, इसको हम बोलेंगे pedicel. यहाँ पे आप देखो ये सिंगल फ्लावर का स्टॉक है, इसको हम बोलेंगे pedicel. और जहाँ ये पूरा ग्रुप या पूरा inflorescence आके जुड़ रहा है इसको हम बोलेंगे peduncle. तो ये डिफरेंस है pedicel और peduncle में। अब सॉलिटरी फ्लावर में तो ग्रुप होता ही नहीं है, इसीलिए इसको हम pedicel बोलते हैं। तो सिंगल फ्लावर का stalk pedicel, group of flowers में ईच फ्लावर का स्टॉक pedicel, और जो ग्रुप ऑफ फ्लावर्स का पूरा स्टॉक है उसको हम बोलते हैं peduncle. तो ये डिफरेंस है pedicel और peduncle में।
अब सॉलिटरी टर्मिनल और solitary axillary से क्या मतलब है?
solitary terminal तो आपने देखा होगा कुछ प्लांट्स पे जो लिलीज वगैरह नॉर्मली ग्रो करती हैं घरों के आसपास, उसमें टॉप पर एक फ्लावर ग्रो कर जाता है। जैसे आप यहाँ देखो मेन स्टेम है, उस पे ऊपर फ्लावर ग्रो कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं सॉलिटरी टर्मिनल। और अगर किसी लीफ की एक्सिल से रिप्रोडक्टिव ब्रांच निकल रही है और फिर वहाँ एक फ्लावर ग्रो हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं सॉलिटरी एक्सिलरी। मतलब कि एक्सिलरी बड से जो फ्लावर ग्रो होता है उसको बोलते हैं सॉलिटरी एक्सिलरी। अब सॉलिटरी अगर वन है और अगर बहुत सारे हैं तो फिर वो inflorescence हो जाते हैं। तो अब inflorescence से क्या मतलब है कि peduncle पे ग्रुप ऑफ फ्लावर्स लगे हुए हैं, क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स लगे हुए हैं। अगर वो क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स एक स्टॉक से आके जुड़ रहा है तो उस स्टॉक को हम बोलते हैं peduncle. और इन फ्लावर्स में जो छोटे-छोटे आपको दिखेंगे फिर वो कहलाएँगे pedicel. तो inflorescence क्या होता है? फ्लावर्स का अरेंजमेंट। अब हम उसको समझ लेते हैं। तो फ्लावर्स का अरेंजमेंट inflorescence होता है। अब ये inflorescence दो तरह का होता है या फिर inflorescence के टू टाइप्स हैं, एक racemose और दूसरा cymose. तो अब इनमें क्या डिफरेंस है ये समझ लेते हैं। तो racemose जो inflorescence होता है उसको हम इनडिटर्मिनेट भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें जो ग्रोइंग पॉइंट होता है वो हमेशा एक्टिव रहता है, मतलब फ्लावर्स ग्रो होते चले जाएँगे और ये ग्रोइंग पॉइंट कभी भी स्टॉप नहीं करेगा, ये फिर आगे आगे फ्लावर्स ग्रो करता रहेगा कुछ इस तरह से। तो इसमें हमेशा एक्टिव ग्रोइंग पॉइंट होता है, इसीलिए इसे इनडिटर्मिनेट inflorescence भी बोलते हैं। और इसमें जब ये अरेंजमेंट होता है फ्लावर्स का तो वो अरेंजमेंट कहलाता है acropetal. मतलब आपको बेस पर जो फ्लावर्स दिखेंगे वो ओल्डर होंगे और जो एपेक्स की तरफ आपको फ्लावर दिखेंगे वो इसके यंगर फ्लावर्स होंगे। तो acropetal अरेंजमेंट होता है, ग्रोइंग पॉइंट हमेशा एक्टिव रहता है। ये है racemose की क्वालिटीज। अब देखो गुलमोहर या जिसे डेलोनिक्स रेजिया कहते हैं वो इसका एक एग्जाम्पल है। तो अब आप देखो ये है एक जहाँ से फ्लावर ग्रो करने शुरू हुई है, या फिर बोलेंगे ये है peduncle. अब यहाँ से ये जो फ्लावर्स ग्रो होने शुरू हुए हैं, आप देखो जो बेस की तरफ आपको दिख रहे हैं वो हैं ओल्डर फ्लावर्स, और यहाँ पर आपको बड दिख रही हैं जो कि इसके न्यू फ्लावर्स ग्रो करेंगे। और यहाँ पर इसका ग्रोइंग पॉइंट स्टॉप नहीं हुआ है, फर्दर भी ये फ्लावर्स को या बड्स को प्रोड्यूस करता रहेगा। तो इनमें अरेंजमेंट होता है acropetal या सेंट्रीपिटल, जिसमें बेस की तरफ आपको ओल्डर फ्लावर्स दिखाई देते हैं, एपेक्स पे आपको न्यू फ्लावर्स दिखाई देते हैं। ग्रोइंग पॉइंट हमेशा एक्टिव रहता है और हमेशा इसमें से बड ग्रो करती रहती है। तो इस अरेंजमेंट को बोलते हैं racemose inflorescence. अब बात करते हैं cymose की।
तो जो दूसरे टाइप का inflorescence है उसको बोलते हैं cymose. Cymose को हम डिटर्मिनेट inflorescence भी बोलते हैं। अब इसमें क्या खास बात होती है, ये जस्ट उल्टा होता है racemose से। तो racemose में तो एक्टिव ग्रोइंग पॉइंट था, लेकिन इसमें ग्रोइंग टिप टर्मिनेट हो जाती है फ्लावर में।
जैसे ये एक peduncle है, अब यहाँ से एक फ्लावर निकला और इसका ग्रोइंग टिप स्टॉप हो गया। तो अब इसमें न्यू फ्लावर्स कहाँ से निकलेंगे? न्यू फ्लावर्स इसके बेस से निकलते हैं, कुछ इस तरह से। तो ये वाला अरेंजमेंट कहलाता है basipetal अरेंजमेंट। अब इस अरेंजमेंट में जो ओल्डर फ्लावर होते हैं वो टॉप पर होते हैं और जो न्यू फ्लावर निकलते हैं वो बेस पे निकलते हैं। तो इस वाले अरेंजमेंट को basipetal या सेंट्रीफ्यूगल अरेंजमेंट कहते हैं। और racemose में जो इसका अपोजिट था उसमें सेंट्रीपीटल या acropetal अरेंजमेंट होता है। तो cymose inflorescence में ओल्डर फ्लावर जो टॉप पर होता है और बेस पर न्यू फ्लावर्स निकलते जाते हैं। तो चलो देखते हैं कि कैसा दिखता है cymose. तो ये है cymose का एक एग्जाम्पल। इसमें आपको basipetal अरेंजमेंट दिखेगा, मतलब ग्रोइंग पॉइंट जो है वो एक फ्लावर से स्टॉप हो गया, अब इसके ऊपर कोई फ्लावर नहीं निकलेगा, तो ये सबसे ओल्डर फ्लावर हो गया। अब इस ओल्डर फ्लावर के साइड से आपको न्यू फ्लावर्स निकलते दिखाई दे जाते हैं। तो इस वाले अरेंजमेंट को बोलते हैं basipetal अरेंजमेंट। और इसमें ग्रोइंग पॉइंट जो होता है वो एक फ्लावर से स्टॉप हो जाता है, साइड से न्यू फ्लावर्स निकलते हैं और इस अरेंजमेंट को हम बोलते हैं basipetal अरेंजमेंट।
ये डिफरेंस है racemose एंड cymose inflorescence में। अब इनके types भी होते हैं जो हम नेक्स्ट वीडियोस में कवर करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.